पहला क्वेश्चन है कि किस देश के अंकोरवाट मंदिर को दुनिया का 8वां अजूबा बनाया गया है। इससे पहले आप सभी जानते हैं दुनिया में 7 प्रकार के अजूबे थे, लेकिन अब से दोस्तों 8 अजूबे हो गए हैं। तो अंकोरवाट मंदिर है कंबोडिया देश का। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल राइट है। अब बात करते हैं अंकोरवाट मंदिर की। जब इसकी निर्माण हुआ था 12वीं शताब्दी में, किसके द्वारा? राजा सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा। तो दोस्तों यह एक विष्णु भगवान को समर्पित मंदिर था, लेकिन उसके बाद में इसको एक बौद्ध मंदिर के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। उत्तर प्रदेश में अयोध्या में दीपोत्सव के दौरान कितने दिए जलाकर गिनीज बुक ऑफ विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो आपको बता दूं इस बार अयोध्या ने इतने दिए जलाए हैं कि एक रिकॉर्ड बन गया है। उन्होंने जलाए थे टोटल 22,23,000 दिए। अब आप ये सोच रहे होंगे इतने दियों को गिना कैसे गया, तो आपको बता दूं ड्रोन की सहायता से दोस्तों इनको गिना गया था। 2022 की बात करें तो दोस्तों 15.76 लाख दिए जलाए गए थे 2022 में, जो कि इस बार कितने फालतू हैं, इस बार 6 लाख से भी ज़्यादा दिए जलाए गए हैं, जिसके कारण यह रिकॉर्ड बना है। यूनेस्को ने किस शहर को भारत का पहला साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों आपको बता दूं पूरे वर्ल्ड में काफ़ी शहरों को चुना गया है जिनको कुछ स्पेशल दर्जे दिए गए हैं। तो वैसे ही प्रथम साहित्यिक का शहर दिया गया है केरल के कोझिकोड को। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। और भारत के एक और शहर है जिसको दर्जा मिला है संगीत के शहर के नाम से, वो कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का ग्वालियर को संगीत के शहर का दर्जा दिया गया है यूनेस्को के द्वारा। 2023 में जो 33वें नंबर का व्यास सम्मान था उसे किस लेखक को दिया गया है? तो आपको बता दूं 33वें व्यास सम्मान से सम्मानित होने वाले लेखक हैं Pushpa Bharti ji. Option number C इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। और किस रचना के लिए इनको यह अवार्ड मिला है? तो वो रचना है यादें यादें और यादों के लिए। तो यह इनकी रचना के लिए इनको यह पुरस्कार दिया गया है। इस पुरस्कार के तहत दोस्तों 4 लाख की रकम दी जाती है। इसकी शुरुआत होती है 1991 में। और किस फाउंडेशन के द्वारा? तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। भारत का 42वें नंबर का यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल कौन सा बना है? तो 2023 में 42वां यूनेस्को हेरिटेज साइट बनी है, वो है कर्नाटक के होयसल मंदिर। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट है। होयसल मंदिर की बात करें तो इनका निर्माण 12वीं शताब्दी में हुआ था। अब यहाँ से एक स्पेशल क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इंडिया में टोटल कितनी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो टोटल दोस्तों 42 हो गई हैं, जिसमें से 34 तो दोस्तों कल्चरल हैं, 7 आपको बता दूं नेचुरल प्रकार की हैं, और जो एक बच गई वो है मिक्स प्रकार की। तो मिक्स कौन सी है दोस्तों? वो है कंचनजंगा। यूनेस्को ने किस राज्य के पारंपरिक गरबा नृत्य को अपनी सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है? तो ये तो सभी जानते हैं कि गरबा कहाँ का है, गुजरात का है, लेकिन आपको बताना था कि यूनेस्को ने इस नृत्य को अपनी विरासत सूची में शामिल किया है। और आपको बता दूं यह 15वें नंबर की विरासत सूची है जिसको इसमें शामिल किया गया है। इससे पहले कौन सी चीज़ को शामिल किया गया था दोस्तों? तो जो दुर्गा पूजा थी कोलकाता की, उसको इसमें शामिल किया गया था 2021 में। किस राज्य के धोरोडो गांव को UNWTO के द्वारा सबसे बेस्ट गांव का दर्जा दिया गया है? तो यह किस राज्य में है दोस्तों? तो गुजरात राज्य का है। कौन सा गांव? धोरोडो। अब आप बात करें UNWTO की, तो इसकी फुल फॉर्म है United Nations World Tourism Organization. इसकी स्थापना होती है 1975 में और इसका हेडक्वार्टर है स्पेन देश में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किस शहर में भगवान शिव थीम वाले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी गई है? तो वो स्टेडियम है दोस्तों उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, और यह पहला उत्तर प्रदेश का स्टेडियम है जिसको कौन तैयार करवा रहा है? BCCI। और यह स्टेडियम 2025 तक तैयार हो जाएगा। नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में समक्का सरक्का जनजातीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की है? तो वो राज्य है तेलंगाना दोस्तों। 900 करोड़ रुपए की लागत से बनाए जाने वाला विश्वविद्यालय है कौन सा? समक्का सरक्का, जो कि तेलंगाना में खोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 है कि भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर जिसका नाम है स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन हुआ है। दोस्तों इंडिया के बाहर की बात हो रही है, हालांकि इंडिया के न्यू दिल्ली में भी अक्षरधाम मंदिर है, लेकिन इंडिया के बाहर की बात करें तो वो है अमेरिका के न्यू जर्सी में। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल राइट है। बात करें इस मंदिर की तो 183 एकड़ में फैला हुआ मंदिर है और इसको बनने में दोस्तों कंप्लीट 12 साल का टाइम लगा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नवनिर्मित संसद भवन के उद्घाटन के समय लोकसभा अध्यक्ष की सीट के बगल में क्या रखा था? तो दोस्तों काफ़ी चर्चा में रहा था यह विषय, वो क्या चीज़ थी? तो वो था संघोल। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। और आपसे ये भी पूछ सकता है कहाँ पे रखा था, तो जो लोकसभा अध्यक्ष की सीट होती है उसके साइड में रखा था। इसके ऊपर मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाई हुई है, आप चाहें तो देख सकते हैं। और इसके आर्किटेक्ट कौन थे? विमल पटेल जी।
क्वेश्चन नंबर 12 है कि भारत के किन शहरों को वर्ष 2023 में यूनेस्को के रचनात्मक 55 शहरों की नेटवर्क सूची में शामिल किया गया है? तो इंडिया के दो ऐसे शहर हैं जिनको 55 शहरों में शामिल किया गया है। पहला तो है मध्य प्रदेश का ग्वालियर और दूसरा है केरल का कोझिकोड। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा कि दोनों शहरों को इसमें शामिल किया गया है। नवंबर 2023 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आदिवासी कल्याण लोगों के उद्देश्य के लिए किस अभियान को शुरू किया है? तो वो है दोस्तों पीएम जनमन। इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान इसकी फुल फॉर्म है। और इसको मोदी जी के द्वारा 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के उपलक्ष्य में मंजूरी दी गई थी। और इसमें टोटल कितने विषय आते हैं? तो 11 प्रकार के इसमें विषय आते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है कि भारत का पहला प्रकाश स्तंभ उत्सव किस राज्य में मनाया गया था? तो यूनिक क्वेश्चन है, काफ़ी चर्चा में भी था। तो वो मनाया गया था दोस्तों गोवा राज्य में। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर 15 है कि गोवा में आयोजित 37वें नंबर के राष्ट्रीय खेलों में शामिल होने वाला गतका मार्शल आर्ट किस राज्य से संबंध रखता है? तो गतका का संबंध है दोस्तों पंजाब राज्य से। ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल राइट है। अगर आपको 37वें राष्ट्रीय खेल से संबंधित कोई भी क्वेश्चन जानना है तो उसके ऊपर मैंने स्पेशल वीडियो बना रखी है, आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ से यूनिक क्वेश्चन एक तो ये बनेगा कि 38वें राष्ट्रीय खेल कहाँ पर होंगे? उत्तराखंड में। और जो 36वें नंबर के हुए थे वो कहाँ पर हुए थे? तो गुजरात राज्य में हुए थे। वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फोरम, जिसको हम बोलते हैं WCCF, में शामिल होने वाला भारत का पहला भारतीय शहर कौन सा बन गया है? तो वो बना है दोस्तों बेंगलुरु, और ऐसा करने वाला पहला शहर है। और टोटल कौन सा शहर बना है? 41वें नंबर का शहर बना है WCCF में।